Hello everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So आज के सेशन में हम कवर करेंगे Non Verbal Communication के most important and most expected MCQs and in MCQs की हेल्प से आपके Non Verbal Communication के सारे कॉन्सेप्ट्स बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे। तो आप सभी स्टूडेंट्स इस वीडियो में एंड तक जरूर बने रहिएगा।
तो पेपर 1 preparation के लिए कंप्लीट कोर्स हमने लॉन्च किया है, जिसमें कि 100% सिलेक्शन की मैं आपको गारंटी देती हूँ। इसमें आपको फुल सिलेबस वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे, जिसमें कि स्मार्ट एंड शॉर्ट ट्रिक्स की मदद से आपके सारे कॉन्सेप्ट्स हम क्लियर करेंगे। Full syllabus notes, full syllabus mock test, जिसमें से कि एज इट इज क्वेश्चंस हर बार एग्जाम में आते हैं। All previous year questions with solution and 2000 plus MCQ question bank हम आपको देते हैं, जिसमें कि हर एक क्वेश्चन के आंसर के साथ आपको डिटेल में एक्सप्लेनेशन भी मिलती है। एंड इसमें से एज इट इज बहुत बार क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, जिससे कि स्टूडेंट्स का बहुत इजीली एग्जाम qualify हो जाता है। एंड इस कंप्लीट कोर्स को ज्वाइन करने के लिए स्क्रीन पर दिए गए किसी भी एक नंबर पर व्हाट्सएप की मदद से आप लोग इजीली कॉन्टैक्ट कर सकते हो। जनरली इसकी फी है 3000 रुपीज, लेकिन स्टूडेंट्स आज मैं आपको देती हूँ बहुत ही अच्छा डिस्काउंट, यानी कि इस कंप्लीट कोर्स के लिए आपको सिर्फ 2000 रुपीज पे करने होंगे, जिसको कि लगातार एक साल तक आप यूज कर सकते हो। तो आज ही इस कंप्लीट कोर्स को ज्वाइन करके आप अपना ड्रीम पूरा कर सकते हो। पेपर 1 कंप्लीट कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप Global Online App को भी डाउनलोड कर सकते हो, जो कि बिल्कुल फ्री ऐप है। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ऐप डाउनलोड करने के बाद स्टोर सेक्शन पे जाकर के सर्च बार में आपको लिखना है मध्य प्रदेश सेट एग्जाम 2023। Then आपके सामने इसका ओवरव्यू आ जाएगा, जो कि ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। Then आपको जाना है इसके कंटेंट सेक्शन पर। यहाँ पर आप देख सकते हो full syllabus mock test, 2000 plus MCQ PDF and आपको यूनिट वाइज सेपरेट फोल्डर्स मिल जाएंगे, जिसमें कि एग्जाम ओरिएंटेड वे में यहाँ पे video lectures and notes available है। यहाँ पे अगर किसी भी यूनिट पे अगर आप डायरेक्टली क्लिक करते हो तो आपको theory lectures, MCQ lectures, full syllabus notes and test series मिलती है, जो कि डेफिनेटली आपके फर्स्ट अटेम्प्ट में भी इस एग्जाम में अच्छा score करने में आपको मदद करेगा। 100% सिलेक्शन की यहाँ पे हम आपको गारंटी देते हैं। इसके साथ ही क्वेश्चंस पे जाने से पहले आप लोगों को पता होना चाहिए कि यूजीसी नेट पेपर 1 में यूनिट नंबर 4 है कम्युनिकेशन, जिसका ये कंप्लीट सिलेबस है, जिसमें आज का हमारा टॉपिक ये रहा Non Verbal Communication. सो बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की ओर। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे है Non Verbal Communication is mostly. तो देखो स्टूडेंट्स, क्वेश्चन पे जाने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि कम्युनिकेशन के केस में Non Verbal Communication एग्जैक्टली क्या होती है। सो प्रीवियस लेक्चर में हमने देखा था वर्बल कम्युनिकेशन क्या होता है। उसमें हम लोग वर्ड्स का यूज करके, वर्ड्स का यूज करके, लेटर्स का यूज करके अपनी बात किसी दूसरे पर्सन तक पहुंचा सकते हैं, चाहे वो हम बोलकर पहुंचाते हैं, चाहे हम वो लिखकर पहुंचाते हैं। ठीक है, तो ये होता है वर्बल कम्युनिकेशन। दूसरा है Non Verbal Communication, जिसको कि अशाब्दिक संचार बोला जाता है। इसमें हम लोग वर्ड्स का, लेटर्स का यूज नहीं करते, इसमें हम लोग इशारों से बातें करते हैं। ठीक है, सो Non Verbal Communication को हम सिंपल लैंग्वेज में ये भी बोल सकते हैं कि the message is transmitted without words, यानी कि शब्दों का इस्तेमाल किए बिना यहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं। Also it is all about body language of the speaker. ठीक है, बॉडी लैंग्वेज से रिलेटेड जब भी कहीं पे बात आती है तो वो Non Verbal Communication होता है। जैसे कि मान लीजिए मैंने अपने हाथों के इशारे से मैंने अपने हाथों के इशारे से किसी स्टूडेंट को कुछ बोला कि यहाँ आ जाओ या फिर यहाँ से चले जाओ, या फिर मैंने फेशियल एक्सप्रेशन से किसी को कोई बात कहने की कोशिश की, तो ये सब चीजें आती हैं Non Verbal Communication के अंदर। सो, इस क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। इसमें पूछा गया है कि Non Verbal Communication मोस्टली क्या होता है। Options are mechanical, organic, unstructured या फिर स्ट्रक्चर्ड। तो नॉन वर्बल क्या होता है? जनरली अनस्ट्रक्चर्ड होता है, असंरचित होता है। क्यों इसको असंरचित बोला जाता है? क्योंकि देखो अगर पर्सन ए ने मान लीजिए पर्सन बी को कोई हाथों से इशारा किया ये बोलते हुए कि यहाँ से चले जाओ, लेकिन पर्सन बी इस चीज को नहीं समझ पाया एंड वो पूछता रह जाएगा कि हाँ जी आपने क्या बोला। इस तरह से आप लोगों ने भी बहुत बार सिचुएशन फेस की होंगी, तो इसीलिए नॉन वर्बल को हमेशा अनस्ट्रक्चर्ड माना जाता है। तो इसका राइट आंसर आप देख सकते हो option number three. Next question is, which of the following is an exclusive example of non-verbal cues that includes the pitch, rate, volume and use of pauses? So, non-verbal communication में जहां पर पिच यूज होती है, यानी कि जैसे मैं बोल रही हूँ, मैं अगर धीरे से बोलूं, मैं या फिर चिल्ला कर बोलूं, वो जो मेरी पिच है, मेरे बोलने का रेट है, मेरा वॉल्यूम है, मेरा पॉज लेने का जो तरीका है, ये किस चीज की एक्सक्लूसिव एग्जाम्पल है in case of non verbal communication. तो आप देख सकते हो यहाँ पे Non Verbal Communication के फोर एग्जाम्पल्स दिए हैं। आपको बताना है कि ये वाले जो क्वेश्चन में, ये क्वेश्चन में जो कुछ टर्म्स दी हैं ये किससे रिलेटेड हैं। सो डायरेक्टली मैं आंसर की तरफ मूव करती हूँ। सो इसका राइट आंसर है option number four, that is para language. तो देखो स्टूडेंट्स, पैरा लैंग्वेज क्या होता है? नॉन, नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में मैंने आपको बताया कि हम लोग क्या करते हैं, वर्ड्स का यूज नहीं करते हैं, हम लोग एक्सप्रेशंस के थ्रू काम करते हैं। फेशियल, हैंड एक्सप्रेशंस, जेस्चर्स कुछ भी हो सकते हैं। सो पैरा लैंग्वेज क्या है? ये एक वोकल कैरेक्टरिस्टिक का ब्रॉड रेंज होता है जो कि बहुत सारे एक्सप्रेशंस को हमें कंट्रोल करने में मदद करता है, स्पीकर के एटीट्यूड को प्रेजेंट करने में मदद करता है। ठीक है, अब जैसे कि मान लीजिए ए पर्सन बी को कोई बात पहुंचाना चाहता है, उसको कोई इशारा करना चाहता है, तो पैरा लैंग्वेज हमें मदद करती है जानने में कि ए किस सिचुएशन में है। ए अगर स्ट्रेस में है तो भी हमें पता चल जाएगा। ठीक है, ए का इमोशनल लेवल क्या है, ए का जेस्चर क्या है। जैसे मान लीजिए ए ने बी को कोई जल्दी जल्दी में इशारा किया तो हम ये समझ जाएंगे कि ए को बहुत जल्दी है कहीं जाने की। तो पैरा लैंग्वेज ही हमें ये मदद करती है कि कोई अगर इशारा कर रहा है, कोई हमें नॉन वर्बल तरीके से कुछ बताने की कोशिश कर रहा है, तो वो किस सिचुएशन में है, वो किस मूड में है।
ठीक है, तो जैसे कि अगर मैं चिल्ला कर बोलती हूँ, मेरा वॉल्यूम बहुत हाई है, तो इसका मतलब है कि मैं गुस्से में हो सकती हूँ। वहीं अगर मैं बहुत पोलाइटली आपसे बात करती हूँ तो इसका मतलब है कि मैं बहुत अच्छे मूड में हूँ, मैं बिल्कुल नॉर्मल जो एक इंसान का मूड हो सकता है वैसे हूँ। ठीक है, तो एक स्पीकर की यानी कि बोलने वाले का मेंटल लेवल क्या है, क्या वो कॉन्फिडेंस में है, क्या वो गुस्से में है, क्या वो घबराया हुआ है, इस तरह की जो भी चीजें होती है ये चेक करने में हमें पैरा लैंग्वेज मदद करता है, उसके pitch, rate, volume and pause की मदद से। ठीक है, अब पैरा लैंग्वेज के अंदर कुछ और कैरेक्टरिस्टिक्स भी आती हैं। ठीक है, कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं बोल सकते इसको, एस्पेक्ट्स बोल सकते हैं। जैसे कि पहला एस्पेक्ट आता है फेशियल एक्सप्रेशंस, दूसरा आता है उनका जेस्चर, तीसरा आता है उनका आई कांटेक्ट, चौथा आता है किसी पर्सन का साइलेंस यानी कि उनका चुप रहना, पॉज, पिच यहाँ पे हमने देख लिया है। ठीक है, प्रॉपर वर्ड स्ट्रेस। कई बार क्या होता है कोई पर्सन एक वर्ड पे बहुत ज्यादा फोकस करते हुए बोलता है, इसका मतलब क्या है कि वो सामने वाले को बताना चाहता है कि इस चीज पे आप ध्यान दीजिए। ठीक है, तो वो चीजें इंपॉर्टेंट होती हैं एंड ये सारी किसके अंदर आती है, पैरा लैंग्वेज के एस्पेक्ट्स के अंदर आती है। सो आई होप ये कॉन्सेप्ट आप बिल्कुल क्लियरली समझ चुके हो। अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। अगर फिर भी कोई डाउट है तो मैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर, यहाँ पे आप देख सकते हो स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है। पहली स्टेटमेंट बोलती है signs and symbols have internal relations to produce meaning. So जैसे कि हम साइन लैंग्वेज में बात करते हैं, सिंबल्स के साथ किसी से बात करते हैं, तो किसी भी वर्ड का मीनिंग प्रोड्यूस करने में उनमें इंटरनल रिलेशनशिप्स होते हैं। एंड वही सेकंड स्टेटमेंट बोलती है it is possible because of a network of signs through such relationships. ठीक है, यानी कि ऐसे संबंधों के माध्यम से संकेतों के एक नेटवर्क के, नेटवर्क के कारण ही संभव है। सो ऑप्शंस आपको पता है यहाँ पे है कि ये बोलता है कि दोनों ही स्टेटमेंट्स ट्रू हैं, दूसरा ऑप्शन बोलता है कि दोनों ही स्टेटमेंट फॉल्स हैं, तीसरा ऑप्शन बोलता है पहली स्टेटमेंट ट्रू है बट दूसरी स्टेटमेंट फॉल्स है, एंड चौथा ऑप्शन बोलता है स्टेटमेंट वन फॉल्स है एंड वहीं स्टेटमेंट टू जो है वो ट्रू है। सो, देखिए अगर इस क्वेश्चन की ओर, सो, इसका राइट आंसर है option number one, that is both one and two statements are true. ठीक है, सो ये बहुत ही ज्यादा इजी क्वेश्चन था। यहाँ पे आप लोगों को सबसे पहले देखो जो बोला है sign and symbols have internal relationship to produce the meaning. ये क्या होता है कि अब ह्यूमन क्या है वो कॉन्शियसली या फिर सबकॉन्शियसली क्या करते हैं, कुछ सेंसेस उनमें होती हैं, कुछ सिंबल्स होते हैं, कुछ साइंस होते हैं, कुछ सिग्नल्स होते हैं जिसको कि हम लोग बचपन से देखते आए हैं, जो कि हम इजीली समझ जाते हैं। ये स्टेटमेंट में बोला गया है। ठीक है, सो इसलिए स्टेटमेंट बिल्कुल ट्रू है ये वाली। एंड स्टेटमेंट टू बोलती है this is possible because of a network of signs through such relationships.
ठीक है, इसमें क्या है, जैसे कि कंपनी के लोगो है, ट्रैफिक सिग्नल है, सिंबल्स हैं, ये सब चीजें अगर हम लोगों को एक बार नॉलेज होगा, जैसे कि Global Online का सिंबल आप लोगों ने अगर देख लिया है, हमारा लोगो अगर आप लोगों ने एक बार देख लिया है, तो उसके बाद आपको कहीं पे भी इसलिए ये लोगो दिखेगा तो आप आइडेंटिफाई कर सकते हो, क्योंकि ये ऑलरेडी हमारे, अ, जो है नेटवर्क में चीजें आ चुकी हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, in non verbal communication chronemics refers to. ठीक है, क्रोनेमिक्स का मतलब नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में क्या होता है, टाइम से रिलेटेड होता है, प्लेस से रिलेटेड होता है, स्पेस से रिलेटेड होता है, या फिर पर्सन से रिलेटेड होता है। यहाँ पे स्पेस का मतलब एक्चुअली अंतरिक्ष नहीं होगा, स्पेस का मतलब होगा जो कोई जगह होती है, स्पेस जो हम गैप देते हैं बोलते हुए। ठीक है, सो इसमें, अ, क्रोनेमिक्स का मतलब होता है ऑप्शन नंबर वन टाइम। तो जब भी टाइम की बात करें तो क्रोनेमिक्स होता है नॉन वर्बल लैंग्वेज में। ठीक है, इसी के साथ देखो आप लोगों के पास बहुत सी चीजें होती हैं। सिंपल लैंग्वेज में अगर हम बोलें तो chronemics is a discipline concerned with study of person use of time. अगर मान लीजिए मैं आप लोगों को ये बोलती हूँ कि, अ, लास्ट ईयर आज के दिन, अ, मेरा यूजीसी नेट एग्जाम क्वालिफाई हुआ था, तो इसमें मैंने समय यूज किया, एक टाइम को मैंने आइडेंटिफाई करवाया है यहाँ पे, तो ये क्या है, ये क्रोनेमिक्स है। ठीक है, It can help us understand how people perceive and structure time in their conversation and interpersonal relationships. इसके अलावा एक चीज और होती है जिसको क्या बोला जाता है, मैं वन बाय वन आपको बताती हूँ, नोट कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये है प्रॉक्सिमिक्स। ठीक है, प्रॉक्सिमिक्स होता है अगर हम लोग स्पेस की बात करें। तीसरा आता है ऑक्यूलेसिक्स। ठीक है, ये होता है हमारा आई कांटेक्ट से related, eye contact and behaviour. ठीक है, ये होता है ऑक्यूलेसिक्स। उसके बाद आता है हैप्टिक्स। हैप्टिक आपको पता होगा, टच से रिलेटेड जो बीमारियों में आप लोगों ने सुना होगा कि ये हैप्टिक होता है। तो टच से रिलेटेड जो भी कम्युनिकेशन होता है, जैसे कि हम कभी किसी को हाथों से ऐसे बाजू से मार करके कुछ इशारा करके बताने की कोशिश करते हैं, वो हैप्टिक्स होता है। ठीक है, उसके बाद आता है फिर वोकैलिक। ठीक है, तो ये क्या होता है, ये टोनल क्वालिटी होती है हमारे वॉइस की। उसके बाद लास्ट आता है हमारे पास काइनेसिक्स। काइनेसिक्स होता है हमारा बॉडी लैंग्वेज से रिलेटेड। सो इन चीजों को नोट कर लीजिए, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, इसके बाद बस यही चीजें थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं जहां पे हम देखते हैं ये लिखा है non verbal communication makes use of. So non verbal communication किसका यूज करता है? Behaviour of generate meanings, behaviour to generate meanings, emotional meanings, a non clear system of rules, verbal fitness Verbal finesse and clarity in abstraction. So इसका राइट आंसर जो है, राइट आंसर है यहाँ पे option number one, that is A B and C. Verbal finesse and clarity in abstraction, यानी कि मौखिक चालाकी और अमूर्तता में स्पष्टता जो है वो इसका एक पार्ट नहीं होता है, वो नॉन वर्बल कैटेगरी में काउंट नहीं किया जाता है। ठीक है, सो इस तरह के क्वेश्चंस आपको पता होने चाहिए। I hope in questions की मदद से आपको नॉन वर्बल कम्युनिकेशन के सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो चुके हैं। अब ये फाइव क्वेश्चंस के बेस पर आपको एक लास्ट होमवर्क क्वेश्चन मैं देती हूँ, जिसका आंसर हमेशा की तरह कमेंट आप करोगे। मुझे पता है आप ये कॉन्सेप्ट समझ चुके हो एंड इसका आंसर आपको आता होगा। Which of the following is not an example of non-verbal communication? So non-verbal communication का एग्जाम्पल कौन सा नहीं है? Letter writing, facial expressions, pace of speaking या फिर साइलेंस। अभी हमने इस तरह के क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं तो जरूर आप लोग इसको देख लीजिएगा। ठीक है, कमेंट जरूर कीजिएगा स्टूडेंट्स, मैं वहीं पे आप लोगों का रिप्लाई करूंगी। कोई डाउट है किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे आप चाहते हो कि मैं वीडियो लेकर के आऊं तो भी मुझे।